नमस्ते मैं अजय भोला अर्श केंपस में आपका स्वागत करता हूँ आज यजुरुवेद का बार्वा अध्याय हम पढ़ेंगे इससे पहले हम अध्याय शुरू करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं इसे सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को दबा लें ताकि आने वा स्वरेणयं भर्गो देवस्य दीमही दियो यो नह प्रचो दयात ओम शान्ति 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 आइए आरंब करते हैं सुर पूरव दिशा में द्रिष्टी गोचर हो रहे हैं उनकी आज की दिन भर की आयू संगर्ष पूर्ण है वे शोभा के लिए प्रकाशित हो रहे हैं यजमानों ने जब स्वर्ग लोक से सुर को प्रकट किया तब हवी ग्रहन करने के लिए वे अगनी रूप में आए सुर समान मन से सुभः और दिन की यात्रा करते हैं एक दूसरे से बिलकुल अलग रूप वाले एक शिशु को ये देव उप्युक्त रीती से पोशित करते हैं सुर स्वर्ग लोक और प्रित्वी लोक के बीच चमकते हैं वैसे ही धन दाता देव गन अगनी को धारन करते है सुर विश्व रूप वैकवी हैं वे दुपायों और चुपायों का कल्यान करते हैं वे वरण हैं वे सभी को प्रेरित करते हैं वे उशा देवी के जाने के बाद आकाश में शौभित होते हैं हे स्वीता देव आप गरूड सवरूप हैं त्री वृत स्तौम आपका सिर हैं विर्ट साम और रथंतर साम आपके दोनों पंक हैं पंच दश स्तोम आपकी आत्मा हैं चंद आपके अंग हैं सब यजू आपके नाम हैं साम आपका शरीर है यजिये साम आपकी पूँच हैं दिश्नियों में निहित अगनी आपके पंक हैं आप शुब गतीमान हैं आप स्वर आप विश्णु के पद न्यास वे शत्रु नाशी हैं। आप जगती चंद पर आरूड होने और स्वर्ग लोग का अनुकरन करने की कृपा कीजिये। वान और सब को प्रकाशित करते हैं, वे अपने प्रकाश से सब को प्रकाशित करते हैं। ये अगनी आप हमारे समुक पदारते हैं। आप आयू वर्चस्व संतान वे धन के साथ हमारे पास पदारिये। आप बुद्धी आश्वर्य वे पोशन के साथ हमारे पास पदारिये। हे अगनी आप श्रिष्ट अंग वाले हैं। हम आपको सैंकणों हजारों प्रकरमाएं करते हैं। आप हमें पोशकता देने वाला पोशन वे नस्ट हुआ पशुधन और धन प्राप्त कराने की करपा कीजिए। हे अगनी आप हमें उर्जस्वी बनवाईए। आप हमें बार बार संपन वे आयू संपन बनाने की करपा कीजिए। आप बार बार पाप से बचाने की कृपा कीजिये, हे अगनी, आप धन के साथ पधारिये, आप पृत्वी को जलधार से सींचिये, यह जलधार प्यास बुझाने वाली है, आप पूरे संसा को इस से सींचिये, हे अगनी, हमने आपको अमंत्रित क्या है, आप उखा के भीतर स् वे धुरूव हो ये आप एविचलित होकर रहिए सभी आपको चाहें यज्ज की क्रपा से पुरा राष्ट ब्रस्ट होने से बचे हे वरुन आप हमारे उपर बीच वे नीचे के मंधन दूर कीजिए आप अधीति के पुत्र हैं हम अधीति के प्रति अनागस हो जाएं अगनी विशाल, प्रजवलित, उशा के आगे स्थित और अंदकार से जोति की ओर जाते हैं वे सुर्य के साथ सामने प्रकटे वे अंदकार नाशक के साथ प्रकटे उन्होंने उत्पन होने होते ही सभी लोक लुकांतरों को व्याप्त कर दिया अगनी गमनशील पवित्रस्थान में रहने वाले धन वर्षक वे सब को बसाने वाले वे अंतरिक्ष में होने वाले हैं वे देवों के आवाहक हैं वे वेदी में स्थित रहने वाले हैं वे व्योम वासी हैं और चिंगारी से उत्पन हैं वे रित और पत्थर से उत्पन हैं वे विशाल हैं हे अगनी माता की गोद में बैठने की तरह आप इस आसन पर विराजिये आप सर्वज और विद्वान हैं आप अपने तप से इस मचिया को मत तपाईए आप अपने भीतरी जोती से हमें चमकाईए हे अगनी यह उखा आपका घर है इस में चमकिये आप अपने तप से इसे तपाईए आप सर्वज हैं आप कल्लान कारी होए हे अगनी आप मेरे प्रती भी कल्लान में होकर इस उखे के घर में विराजिये यहां भी कल्लान कारी होकर ही रहिए आप सभी दिशाओं को कल्लान कारी बनाईए अगनी यह उखा आपका मूल स्थान है आप इसमें स्थित होने की कृपा कीजिए सर्व प्रतम स्वर्ग लोक में अगनी का जनम हुआ है दोबारा हमारे पास मनुष लोक में उनका जनम हुआ है मेग के रूप में उनका जनम हुआ है तीसरी बार निरंतर प्रवाहित होने वाले जलों में उनका जनम हुआ है वे निरंतर प्रवहमान हैं हे अगनी हम आपको तीन प्रकार से तीन रूपों में जानते हैं आप रक्षक वे सर्वत्र व्यापक हैं हम आपके परमगुप्त रूप को भी जानते हैं, हम आपके मूल उत्स को भी जानते हैं, जहां आप इन रूपों में प्रकट हुए हैं, ये अगनी, प्रजापती, देव सब के कल्यान कारी हैं, वे आपको इंधर में बनाते हैं, प्रमात्मा सर्व दृष्टा हैं, वही आप आप को प्रजवलित करते हैं, आप स्वर्ग लोक के स्तन जैसे हैं, आप ही सब की ब्रोत्री करते हैं, अगनी के गरजने की आवाज, मेग के गरजने की आवाज के समान है, पृत्वी को मेग के समान ही भिगाते हैं, समिधावान, अगनी, स्वर्ग लोक और पृत्वी लोक को प्रकाशित वे उनके मध्ध चमकते हैं अगनी उदारता से धन देने वाले धन धारी मनुष्यों को स्वर्ग प्राप्त कराने वाले और सोम के पालक हैं वे बलके पुत्र जलों के राजा और प्रदिप्त होने वाले हैं वे सबसे आगे शौबित होने वाले हैं अगनी संसार की पताका और उसका गर्भ हैं उत्पन होकर वे स्वर्ग लोग और प्रित्वी लोग को व्याप्त कर लेते हैं इंद्र देव जैसे देवराज रूप में वे बड़े से बड़े परवत को भी भेद देते हैं पांच व्यक्ति अगनी की पूजा करते हैं अगनी इच्छा करने योग पवित्र दुस्टों के प्रती प्रेमहीन और स्रेश्ट बुद्धी वाले हैं वे अमर वे मनुष्यों के इच्छा पूरक हैं उनका धुआ उपर की ओर जाता है वे चमकीले हैं अगनी अपनी शोवा स्वर्ग लोक तक फैलाते हैं अगनी दर्शनिय हैं वे रुक्म जैसी आभा वाले हैं अगनी अपनी आभा से प्रित्वी पर शोवित होते हैं चमकते हैं अमर हैं श्रेश्ट वीर्य वाले हैं ये वे प्रित्वी और स्वर्ग दोनों लोकों के बीच सुभाय मान हैं ये अगनी आप शोवा दायक हैं आज यजमान ने आप के लिए विदि यजमानों को स्वर्ग के सुख प्राप्त कराने की किरपा कीजिए फे अगनी आप यजमान को श्रेष्ट यश्दाई कामोवे शास्तर के पठन-पाथन में लगाने की किरपा कीजिए सूर्य और अगनी प्रिय हैं इनकी किरपा से हम उन्नती शील पुत्र और पौत्र प्राप्त करते हैं इनकी किरपा से हम अतीव अभ्यूदय को प्राप्त करते हैं हे अगनी हम यजमान प्रती दिन आपका अनुसरन करते हैं यजमान आपकी किरपा से सभी परकार के धन प्राप्त करते हैं आपके साथ हम सभी परकार के धन की इच्छा करते हुए उजिशों की तरह गायों के बाड़े में चले जाएं अगनी यजमानों के द्वारा सेवन योग है अगनी विद्वानों के द्वारा सेवन योग है अगनी नायक और सोम पालक हैं हम द्वेश रहित स्वर्ग लोक वे पृत्वी लोक का आवाहन करते हैं हे देव आप हमें सुवीर बनाईए और हमारे लिए धन धारिये हे अगनी आप समीधावान हैं हम आपकी प्रिकर्मा करते हैं आप हमारे अतिति हैं हम घी से आपको जगाते हैं आप इसमें हवी होमने की करपा कीजिए हे अगनी आप प्रान स्वरूप हैं आपको अपने बुद्धी से उपर की और धारन करने की किरपा करें आप हमारे प्रती कल्यान कारी होने की किरपा कीजिए आप सुमुख और जोती रूप धन वाले हैं हे अगनी आप जो तिसमान हैं आप इसी रूप में यहां से प्रस्थान करने की किरपा कीजिए हम कल्यान कारिश तूतियों से आपकी अरचना करते हैं आपकी ये बड़ी बड़ी लप्टें सूर्य की तरह चमकती हैं आप अपनी लप्टों से अपनी संतान के प्रतिहिंसा मत कीजिए अगनी के गरजने की आवाज मेग के गरजने की आवाज के समान है पृत्वी को मेग के समान ही बिगाते हैं समिधा मान अगनी स्वर्ग लोग और पृत्वी लोग को परकाशित करते हैं वे स्वर्ग लोग और पृत्वी लोग के मद्ध चमकते हैं अगनी द्वारा लिए बोलेगे मंत्र को सुनते हैं अगनी सूर्य के समान भाशित होते हैं वे युद्ध में पुरु के सहायक रहे वे राजा दिव्य और हमारे अतिति हैं हमारे प्रती कल्यान कारी होने की किरपा कीजिए है जल देवी आप इस भस्म को स्विकारने और इस से लोकों को सुग परकार धारें जैसे माता पुत्र को धारन करती है हे अगनी जल में आप की सहस्थिती है आप जल के साथ ओशद धारन करते हैं वनस्पतियों के गर्भ से बार बार प्रकट होते हैं हे अगनी आप उश्दियों का गर्भ हैं आप वनस्पतियों का गर्भ हैं आप सभी प्रा प्राप्त होईए आप जल के साथ मिलिए और पुनह जो तिसमान होईए आप पुनह अपने सदन में प्रवेश कीजिए हे अगनी आप पुनह अपने सदन में प्रवेश कीजिए आप पृत्वी पर ऐसे शयन कर रहे हैं जैसे संतान मा की गोद में सो रही हो आप हमारे प्रति कल्यान कारी होने की कृपा कीजिए हे अगनी आप हमें पुनह उर्जस्वी और आयुसमान बनाईए आप हमें पुनह पाप से बचाईए हे अगनी आप हमें पुनह धन के साथ प्राप्त होईए आप वर्षा की धारा से पृत्वी पर सारी मनस्पती को बढ़ाने की किरपा करें हे अगनी आप हमारे इन वचनों को सुनिये प्रसन व्यक्ति आपकी और रुष्ट व्यक्ति आपको कोशते हैं हम आपके तन का वंदन करते हैं हे अगनी आप धन के स्वामी और धन दाता हैं आप हमारे द्वेश्यों को दूर करने की किरपा कीजिए सर्व कर्मा अगनी के लिए स्वाहा हे अगनी आपको आदित रुद्र वसू पुनह प्रजवलित करने की किरपा करें अगनी धन के नेता हैं वे यज्ज से यज्मान आपको बार बार प्रजविल करने की किरपा करें वे घी से आप अपने शरीर की ब्रुत्री करने और अपने यज्मान की कामनाएं पूरी करने की किरपा करें ने पुराने जो भी यम दूत यहां हों वे दूर बहुत दूर चले जाएं बहुत दूर हट जाएं पृत्वी का यह स्थान यम्राज से स्वम यजक हेतू हमारे पुर्वजों को देने की कृपा करें हे उशा आप सम्यक ज्यान हैं आप कामनाएं धारन करती हैं आप हमारे लिए भी कामना धारन करने वाली हों आप भस्म और अगनी की पूरक हैं धर्ती पर बालू की पतली रेखाएं विचाई गई हैं आप चारों और तथा उपर की और स्थापित होने की किरपा कीजिए आप यज्ज को उश्रिश कर बनाईए यह वही अगनी है जिसे सोम के रूप में इंद्र देव अपनी जठ्रागनी में बरते हैं यह हजार गुणा है यह अन्न में बलदाई और सरवज्ज हैं हजारों के द्वारा इन की स्थूति की जाए हे अगनी आपका जो वर्चस्व स्वर्ग लोक में है वही वर्चस्व पृत्वी लोक में है वही वर्चस्व ओश्दियों वै जलों में है जिससे आपने अंत्रिक्ष का विस्तार किया है वही यह सूर है वह सभी मनुश्यों को देखने वाला है हे अगनी आप स्वर्ग लोक से सीधे जल पाते हैं देवगण हमारी बुद्धी को उचाई की और प्रेरित करते हैं जो सामने सूर्य के रूप में भाशित है और जो नीचे जल के रूप में श्थित है आप दोनों परकार के जलों की बरसात करने की किरपा करें हे अगनी पश्वों का हित साधने वाली लोक में व्यापक मन के साथ प्रेम रखने वाली बिमारियां दूर करने वाली अन देने वाली वर्षा करने वाली इस्ट सिध्धी करने वाली अगनियां प्रेम पूर्वक इस यज्ज का सेवन करने की किरपा करें हे अगनी आप बहु कर्मा हैं आप यजमान के लिए गाय के घीक आदी का दान कीजिए हमें पुत्र संतान दीजिए हमारी संतान हमारा और आगे वंच बढ़ाईए अपनी वह कल्यान कारी बुद्ध हमें प्राप्त कराईए हे अगनी आपकी यह वेदी रितु को जनम देने वाली है इसी से उत्तपन होकर आप चमकते हैं आप यह जानते हुए इस पर चड़ने की किरपा कीजिए आप हमारे धन की बढ़ुत्री करने की किरपा कीजिए हे अगनी अब आपकी स्थापना कर दी गई है अब आप अंग अंग में रमने की किरपा कीजिए आप चित हैं आप अब विराजिये आपको चारों और स्थापित कर दिया गया है आप चित से स्थापित होने की किरपा कीजिए हे अगनी लोक को पूरने से जो जगह रह गई है आप उन छेदों को भरने की किरपा कीजिए आप वहां स्थिर होकर स्थापित होने की किरपा कीजिए आपको इंद्र देव अगनी और ब्रस्पती देव ने यहां स्थापित किया है स्वर्ग लोक से जो जल मिलता है उससे सोम शौभा पाते हैं देवों के जनम जनम और परतेक यज्ज में यह सोम इस स्वर्गिक जल से परिपक्व होता है सभी वाणिया स्मुद्र के समान विश्ट्रित हैं वे वाणिया रतियों में महरती इंद्र देव की महिमा का गुनगान करती हैं इस इंद्र देव बलवानों में सरवाधिक बलवान हैं इंद्र देव पालकों में शृष्ट पालक हैं हे इंद्रदेव हम समान मती वाले हों हम सब आपस में प्रिय हों हम सब प्रकाश वान हों हम सब एक साथ प्रेरित हों हम सब समान उर्जास्वी हों हमारे यज्ज का सफलता पुर्वक समापन हो हे अगनी हमारे मन समान हो, हमारे संकल्प समान हो, हे अगनी आप पुर्यों के स्वामी हैं, आप हमें उर्जस्वी बनाइए, आप यजमान के लिए उर्जाद्धारिये हे अगनी आप नगरों के स्वामी हैं आप धनवान हैं आप पुष्टी मान हैं आप सभी दिशाओं को कल्यानकारी बनाईए आप यहां अपने मूल स्थान में प्रतिष्ठित होने की कृपा कीजिए हे अगनी आप सरवज्ज हैं आप हमें समान मन वाला बनाईए आप हमें समान चित वाला बनाईए आप हमें समान शुरद्धा वाला बनाईए आप यज्ज में हिंसा मत कीजिए आप यज्ज पती हैं आप आज हमारे प्रतिकल्यानकारी होने की कृपा कीजिए जैसे माता पुत्र को धारती है वैसे ही उखा कल्यानकारी अगनी को धारती है समस्त देवगणों और रितु द्वारा एक भाव से प्रेरित उखा को प्रजापती विश्व कर्मा पाश से जोक्त करने की किरपाकने हे दुष्ट दलन में समर्थ आप चोरों और तसकरों का नाश करने में समर्थ हैं आप विशिष्ट शक्तिशाली हैं आप चोर डाकू छोड़ कर अन्य लोग हमें दीजिए हम ए देवी आप के लिए हमारा नमस्कार हे निर्कृते आप तेजश्वी हैं आप शक्तिमान हैं आप लोहे जैसे दृड़ हैं आप हमें सांसारिक सत्व बंदन से मुक्त कीजिए यजवान को यम लोक से उत्तम स्वर्ग लोक में पहचानने की किरपा कीजिए हे निर्त्रे आप करूर सभावाली हैं हमें जनम मरन के बंदन से मुक्त होने के लिए आपको आहूत प्रकट करते हैं बले ही आपको भूमी कहते हैं परवे आपको सब और से सरवज्य मानते हैं निर्त्रे देवी उन बंदरों को हटाती हैं जिन पाशों ने आपकी गरदन को जगड रखा है आप उन बंदरों से छूटिए आप पोशक अन को ग्रहन कीजिए आप हमें धन दीजिए देवी को हमारा नमन हे अगनी आप वास दाता धन दाता रूप वान और अभिष्ट फल दाता हैं आप सवीता देव जैसे प्रकाश मान हैं सत्य रूपी धर्म वाले हैं युद्वे इंदर देव की भांती स्थिर रहने वाले हैं आप कभी वैधीर हैं देवों के अच्छे मन के लिए आप हलको बैल के जोड़े के साथ जोतते हैं हे किसानों आप हलको जोड़िये बैल के कंधों पर जुआ रखिये आप खेत को जोतिये आप बीज बोईये स्रिष्ठी में अच्छी फसल के लिए स्तूति कीजिए अन भर भर कर तयार हो अन अच्छी तरह पके भूमी को हलके फाल से राम से जाएं हे वायू हे सुर्य आप हवी से प्रसन्ठ होए आप पृत्वी को जल से सींचिए आप उशद उपजाईए आप पृत्वी को श्रेष्ट सलों भलों से पूरिये विश्व और मरुदगन हलके फाल को अनुमति देने की किरपा करें उसे शहद से सींचने की कि उर्जस्वी हो ये आप दूद से दिशाओं को और हमें घीवे दूद से सीचिये हल फाल युक्त हैं पृत्वी को खोदते हैं सोम के रक्षक और कल्यान कारी हैं कृषी उत्पादन के साथ ही भेड बकरी पूष्ट गउएं रत वहन करने वाले उत्तम घोडे प्रदान करते ह हल सभी कामनाओं का दोहन करने वाले हैं मित्र देव और वरुण देव के लिए इंद्र देव तथा अश्वनी देव के लिए पूषा देव वैप्रजा गण के लिए ओशदियां उपलब्द कराने वाले हैं मनुष्य अवध्य और यज्ज के द्वारा देव मारक पर ले जाते हैं आप संसार के पार ले जाने वाले हैं हम इश्वर की किरपा से जोती को प्राप्त करें महीने दिन और वर्ष से प्रेम रखने वाले के लिए स्वाहा लाल किरनों से प्रेम रखने वाली उशा देवी के लिए स्वाहा चिकित सिय कार्यों से प्रेम रखने वाले अ प्रइम रखने वाले अगरी देव के लिए स्वहा, पहले देवताओं के लिए तीन युग में उष्दियां उत्पन हुई हैं, हमें सेंकडों धाम और साथ धान्यों की समता का ज्ञान है, उष्दियां पक कर भूरे पीले रंग की हो जाती हैं, उष्दियों के सेंकडों ना करने की किरपा कीजिए, उष्दियां पुष्वती हैं, उष्दियां पुष्पवती हैं, फल उपजाने वाले गुणों से युक्त हैं, उष्दियां हमें अनंद परदान करने वाली और घोडों की तरह वेगवती हैं, रुकावटों को तेजी से दूर करने की किरपा करें ओश्दिया माता पिता के समान और दिव्य गुणों से संपन है हम उनके गुणों के बारे में कहते हैं हे यज़ पुरुष आप से प्राप्त गोडे गाए और आत्मिक सुखों को उपभोग करें ओश्दियों का निवास पीपल और पत्तों में है आप गव भजन बनिए आप आकाश का सेवन कीजिए आप वर्शा करिए आप यजमान को अनधन संपन बनाए जैसे राक्षसों पर विजय प्राप्त करने के लिए युद्ध में जाते हैं वैसे ही ओश्दिया रोगी और रोग के प्राप्त जाती हैं रोग नाशक होने के कारण उन्हें वैद और विप्र कहा जाता है अनिष्ट का निवारन करने के लिए अश्ववती और सोमवती उर्जा से हम प्रिचित हैं हम यह उर्जा ओजश्विता की पोशक हैं जैसे गवशाला से गाएं जंगल में जाती हैं वैसे ही यज्ज का धुआ वायू मंडल में जाता है अगनी के शरीर से निकलती हुई लपट से उनकी शक्त और सामर्थ प्रकट होती है आप रोग नासक हैं आप माता जैसी हैं आप विकार नाशक हैं आप अनकी भांती मनुष्य को शक्ती मान बनाने की किरपा करें ओशदिया रोग पर वैसे ही आकरमन करती हैं जैसे चोर गायों के बाड़े पर आकरमन करते हैं ओशदियां शरीर के समस्त रोगों को विकारों को नस्ट करती हैं जैसे वद ग्रह में ले जाया गया प्राणी वहां पहुंचने से पहले ही अपने आप को मरा हुआ मान लेता है वैसे ही इन शक्तिशाली ओशदियों को लेने से पहले हम जब हाथ में रखते हैं तो राज यक्षमा जैसे बिशन रोग भी भाग जाते हैं जब ओशदि कठोर शरीर के अंग प्रतंग में पसरती हैं तो यक्षमा आदिवेंक कर रोगों को भी पूरी तरह समाप्त कर देती हैं ओश्दी लेने के साथ ही यक्षमा रोग दूर हो जाते हैं पराण वायू की तरह ओश्दी के शरीर में व्याप्त होने के साथ ही शेश रोग भी नस्ट हो जाते हैं हे ओश्दियों आप यहें दूसरे के प्रभाव को बढ़ाने की किरपा कीजिए सभी उश्दिया परसपर सहयोग और हवारे इन वच्छनों को सुनने की किरपा करें फल वाली फल हीन पुश्प हीन पुश्प वती बहुत उतपन होने वाली उश्दियां हमें रोगों से मुक्त करने की किरपा करें ये ओश्धियों आप हमें कूपत्य और दुशित जल से होने वाले विकारों से मुक्त कीजिए आप हमें चहों अनुशासन वैपालने से उत्पन्न विकारों से भी मुक्त करने की किरपा कीजिए स्वर्ग लोक से ओषदियां पृत्वी लोक को प्राप्त होती हैं जो इनका ठीक से सेवन करता है वह कभी समय से पहले नहीं मरता ओषदी सोम की रानी वह बहु गुणा है वह सैंकडू विलक्षन गुणों वाली है वे ओषदियां अभिष्ट सुख देने वाली वे हरदय को शक्ति देने में समर्थ हैं जो ओषदी सोम की रानी है वे बहु गुणा है सैंकडू विलक्षनों गुणों वाली है ओषदियां अभिष्ट सुख देने वाली हैं हरदय को शक्ति में समर्थ हैं ओशदियां पुरुष को वीरवान बनाने की किरपा करें जो ओशदियां पास हैं जो दूर हैं जो विबिन रूपों में उगी हुई हैं वे सभी हमारी प्रार्थना सुनती हैं सभी ओशदियां साथ मिलकर हमें वीर परदान करने की किरपा करें हे ओषदियो जब हम रोग के उपचार के लिए आपको खोदते हैं तो आपकी किरपा से खनन दोश मुक्त हों, दोपाए चोपाए और हमारे सभी लोग आपकी किरपा से रोग मुक्त हो जाएं, ओषदिया अपने स्वामी सोम राजा के समान ही कहती हैं, राजन हम जिसे ब्रह अमन बना देती हैं वह पार हो जाता है ओश धियां बल नाशक वह रोगों का भी नाश करने वाली है ओश धियां मस्स जैसे रोगों को भी उपचार करने वाली है ओश धियां यक्षमा जैसे सैंकडों रोगों वह पके हुए फोड़े का भी नाश करने वाली है गंधर्मों इंद्र देव वे ब्रस्पती देव ने उष्दियों का खनन किया है राजा सोम ने उष्दियों का खनन किया है वे राजा और विद्वान हैं उन्होंने यक्ष्मा रोग से मुक्त किया है हे ओश्दियो आप शरीर के सभी शत्रों को दूर करने में समर्थ हैं उन्हें दूर करने की किरपा करें हे ओश्दियो आप अपनी सामर्थ से हमें सभी कस्टों से मुक्त कराने की किरपा कीजिए हे ओशधी आपका खनन करने वाले दिरगायू हों मैं भी आपका खनन करता हूँ मैं भी दिरगायू हों आप भी दिरगायू होने की किरपा करें सैंकडो अंकुरों से मुक्त होने की किरपा करें हे आउशदी आप उत्तम हैं आपके समीप वाले वरिक्ष आपके लिए कल्यान कारी हो जो हमारे प्रती दुर्भावना मैं हो वे भी आपकी किरपा से हमारे अनुकूल हो जाएं जो पृत्वी के जन्म दाता हैं जो स्वर्ग लोक के रचियता हैं जो आदी पुरुष हैं जो सत्य धर्मा हैं हम उनके परती कभी भी विपृत ना हो हम कभी भी उनके परती कूल ना रहें जो प्रथम जन्मा है उसके अलावा हम अन्यकिजदेव की अपनी आयूत्य अर्पित करते हैं में उनकूल करने की किरपा कीजिए हे अगनी आपकी जो जुआला चमकीली और चंद्रमा जैसी है आपकी जो जुआला पवित्र है और यज्य से संबंदित है हम उन्हें आहूत अर्पित करते हैं अगनी उर्जश्वी अमरता के मूल वे महान इच्छाएं पूरी करने वाले हैं हम अगनी को अमंतरित करते हैं वे गायों में और हमारे शरीर में प्रवेश करने की किरपा करें उनकी किरपा से हम निरोगी हो जाएं हे अगनी आप प्रसिद धनवान वे त्रिकालग्य हैं होने की सूचना देता है सूचना देता हुआ स्वर्ग लोग तक जाता है आप यजमान को अन धन परदान करते हैं है अगनी आप पवित्र और अत्यधिक वर्चस्व वाले हैं आप सुर्य रूप में उदे होते हैं जैसे माता पिता बेटे का पालन पोशन करते हैं वैसे ही आप स्वर्ग लोक और प्रित्वी लोक दोनु लोकों का पालन करते हैं हे अगनी आप उर्जश्वी सर्वज्ज हम अच्छी प्रसंचा से आपको आनंदित करते हैं आप सब का हित धारिये यजमान रक्षा साधनों से सुरक्षित और शुरेष्ठ कुल में जनम लेने वाले हैं वे आपको अन्नमई आहूत भेट करते हैं हे अगनी आप अविनाशी हैं यजमान स्वर्व प्रथम आपको प्रजवलित करते हैं आप यजमानों को धन प्रदान कीजिए आप अपने सुंदर शरीर से शौबित होते हैं आप यजमें सारी आकांक्षाएं पूरी करते हैं हे अगनी आप यज के करता धरता श्रेष्ट चिंतन वाले हैं आप यजमान को महान धन प्रदान करते हैं उसको सोभाग शाली और महान महिमा वान बनाते हैं आप हमारे लिए भौतिक और अध्यात्मिक भैरव वैभव दारन करते हैं हे अगनी आप सत्वान महिमा शाली वैस्वे समस्त विश्व के लिए दर्शनिये हैं हम नगरवासी अच्छे मन के लिए आपको दारन करते हैं आप प्रसिद्द और प्रथम वंदनिये हैं मनुष्य युग युग से दिव्य गुणों वाले आपका गुणगान करते हैं हे सौम विश्व की तेजस्वीता आपको प्रसन करें आप वृत्थी को प्राप्ट करने की किरपा करें आप अन की संगती के लिए हमारे पास पदारने की किरपा करें हे सौम आप पोशक रश और अन बरसाने की किरपा करें आप अमरित से त्रित कीजिए आप स्वर्ग लोक में विख्यात हैं आप चिरकाल तक स्थिर होने की किरपा कीजिए हे सौम आप आनंद दाता हैं आप सर्वत्र प्रसन होने की किरपा कीजिए आप शुब हो ये आप विख्यात और हमारे मित्र हैं आप ब्रोत्री पाईए हे अगनी आप हम आपके पुत्र हैं आप परमस्थान पर विराजते हैं हम शुरेष्ट स्त्रोतों से आपकी वाणी में वंदना करते हैं हे अगनी आप श्रेष्ट अंगों वाले हैं, आपके प्रती प्रित्वी की श्रेष्ट प्रार्थनाएं अलग-अलग से समर्पित की जाती हैं, हम अपनी कामनाओं की पूर्ती के लिए आपकी उपासना करते हैं, हे अगनी आप हमारे प्रिय धामों का अपर स्वेच्छा से सुशोबित हो रहे हैं, आप वर्तमान और भविश्य की सब मनो कामनाओं के पूरक और समराट हैं, आप दीपती मान होकर सुबित हो रहे हैं, तो इसी के साथ आज हमारा बार्मा अध्याए पूर्ण हुआ, आपके मंगल की कामना करते हुए, अगले अध्याए के साथ हम फिर उपस्तित होंगे, तब तक के लिए नमस्ते, जैहन्त,